Hello friends, welcome back to our channel subscribe4Stocks. आज हम बात करेंगे फिर से तीन बेहतरीन स्टॉक्स के बारे में जो कि आपको पता ही है। मैं डेली कुछ ना कुछ ऐसे स्टॉक्स आपको आपके साथ शेयर करता हूँ जहाँ पर कि मुझे पोटेंशियल दिखता है for the swing trading and उसी की श्रृंखला में आज भी हम बात करने वाले हैं तीन ऐसे ही ज़बरदस्त स्टॉक्स के बारे में। आपको मैंने कल स्टॉक्स बताए थे, I am sure कि आपने उसमें कुछ ट्रैक्शन देखा होगा। जेके टायर में आज भी ट्रैक्शन था थोड़ा बहुत, और उसके अलावा अगर आप देखेंगे तो वेंकीज़ मैंने बोला था काफ़ी हाई CONVICTION ट्रेड है और उसमें मैंने भी आज अपनी पोजीशन बना ली है। तो जैसे कि आपको पता है मैं इस तरह के डिस्क्लेमर्स अपनी हर वीडियो में देता रहता हूँ। वेंकीज़ मैंने आज जो लिया है वो लिया है कुछ तेईस सौ साठ, तेईस सौ पैंसठ रुपये के आसपास और तेईस सौ पचहत्तर रुपये पर आज बंद हुआ है। तो उसी मैंने आपको पहले ही बताया था उनतीस सौ रुपये तक का मेरा CONVICTION है, उनतीस सौ रुपये तक जा सकता है और बाईस सौ रुपये का मैंने स्टॉप लॉस लगा रखा है। और मैं बिल्कुल स्ट्रिक्टली स्टॉप लॉस फॉलो करता हूँ। आपको पता ही है ऑयल इंडिया में काफ़ी रिवर्स हो गया था वो ट्रेड और because of my stop loss I actually exited from my position. तो आज हम बात करने वाले हैं इन पर्टिकुलर स्टॉक्स के बारे में और इन स्टॉक्स में के बारे में बात करें उससे पहले आ, मैं सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिए। और आप, आपको अगर मेरा कंटेंट पसंद आ रहा है तो give me a thumbs up and don't forget to share this video with your friends and family as well. Now quickly start with this video. First and foremost let's talk about Nifty, because मैंने निफ्टी का ये चार्ट खोला हुआ है, वीकली चार्ट है और मैंने पहले भी आपको बताया था कि वीकली के चार्ट पर ये एक चैनल में ट्रेड करा था, डाउनवर्ड स्लोपिंग चैनल ये जो है इसमें ट्रेड करा था और ये अब इसके ऊपर आके बंद दिया है इसने इस वीक में। तो बहुत ही अच्छा सेटअप है इस टाइम पर। और मैंने आपको ये भी बताया था कि इसमें अभी छोटे-छोटे हर्डल्स हैं, बट जो मेजर हर्डल है वो है अठारह हज़ार पाँच सौ के आसपास। तो अठारह हज़ार पाँच सौ तक ये जाने का दमखम रखता है और थोड़ा कंसोलिडेट हो सकता है बिकॉज काफ़ी तेज़ी से चला है नीचे से। और आपको बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है, अभी कुछ भी नहीं हुआ है। लॉन्ग टर्म स्ट्रक्चर बहुत ही अच्छा हो गया है। अभी आप देखेंगे तो एम ए सी डी पर पॉजिटिव क्रॉसओवर आ गए हैं। व्हाट एल्स यू वांट. तो बहुत ही अच्छा सेटअप है निफ्टी का। तो ये हो जाता है थोड़ा लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से, बिकॉज ये वीकली का चार्ट मैंने लगाया हुआ है। अब हम बात करते हैं आज के पहले स्टॉक के बारे में। तो ये आज का पहला जो स्टॉक है बहुत ही अच्छा इसने भी BREAKOUT दिया है विद अ रनअवे गैप। आपको पता है इस तरह का जो गैप के साथ ओपन हुआ है, ये रेड कैंडल नहीं है, आ, कुछ सॉफ्टवेयर की कई बार प्रॉब्लम होती है, ये ग्रीन कैंडल बनी है। काफ़ी अच्छा आज इसने अपवर्ड मोमेंटम दिखाया है, ऑलमोस्ट दस परसेंट ऊपर चल के बंद हुआ है। तो रनअवे गैप जो होते हैं बहुत ही अच्छे गैप्स होते हैं और इनको फिल करना इतना ईजी नहीं होता है। ये जो रनअवे गैप्स होते हैं ये एक अब सपोर्ट का काम करेगा, तो सपोर्ट की तरह आप इसको देखेंगे और आपको अगर इसमें पोजीशन बनाना, बनाने के बारे में सोच रहे हैं तो आप ज़रूर इसमें पोजीशन बना सकते हैं। The only caveat is like यहाँ पर थोड़ा सा ओवरबॉट सिचुएशन में आ गया है आपका आरएसआई और आने ही वाला है। 78 का आरएसआई है जो कि ऑलमोस्ट ओवरबॉट सिचुएशन में पहुंच चुका है। अभी के अभी ले लें, नहीं अभी के अभी नहीं लेना चाहिए मेरे ख्याल से, थोड़ा सा कूल ऑफ हो विद मार्केट तो आप इसमें ज़रूर एक पोजीशन बना सकते हैं 660 के आसपास, और 660 के आसपास पोजीशन बनाने के बाद 640 रुपये के आसपास आप इसमें अपना स्टॉप लॉस लगा के पोजीशन में बने रह सकते हैं। नेक्स्ट पड़ाव क्या होगा? नेक्स्ट पड़ाव इसका आप जल्दी ही देखेंगे 725 रुपये तक का। तो आपके पास खोने के लिए कुछ नहीं है और पाने के लिए बहुत ही अच्छा एक रिवॉर्ड है। तो ये मेरा पहला जो है ट्रेड है। इसमें मैं आपको एक एंड में लास्ट जो ट्रेड बताऊंगा वो मेरा हाई CVICTION ट्रेड है और आप चिपक के इस वीडियो में बने रहिएगा, बने रहिएगा एंड तक। तो ये आज का पहला ट्रेड हो जाता है। स्टॉप लॉस मैंने आपको कहाँ बताया है, छः सौ साठ रुपये का, छः सौ चालीस रुपये का स्टॉप लॉस, और टारगेट कहाँ पे, टारगेट मैंने बताया है सात सौ पच्चीस रुपये का। तो ये आज का पहला स्टॉक हो जाता है और इसमें पॉजिटिव डाइवर्जेंसेस बने हैं, बने हुए हैं। एम ए सी डी पर आर एस आई की वैल्यू बहुत ही अच्छी है 78 के आसपास। हालांकि थोड़ा सा कूल ऑफ हो तो बहुत ही अच्छी एक आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगी इसमें एंट्री करने की। तो RPG LIFE sciences मेरा पहला स्टॉक है। Now let's talk about the second stock of the day. ये सेकंड स्टॉक है। सेकंड स्टॉक का नाम आपको पता ही है, infosys। infosys इज़ लाइक मेरे पोर्टफोलियो में भी शुमार है और uh, मैं इसको काफ़ी क्लोजली ट्रैक करता हूँ इस पर्टिकुलर स्टॉक को। और आज मैंने इसको क्यों चुना है, आज चुनने का कारण क्या है, अगर आप देखेंगे तो आज इसको चुनने का एक सिंपल सा कारण है कि इसने अपने 100 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोज दिया है। 100 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज कितना है, 1554 जो था इसका एक रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा था, जो कि अब इसका सपोर्ट की तरह काम करेगा। तो स्टॉप लॉस कहाँ लगाना है, अगर आप इसमें पोजीशन बनाना चाहते हैं तो स्टॉप लॉस पंद्रह सौ चौवन रुपये का। नेक्स्ट पड़ाव कहाँ है, अब जो नेक्स्ट पड़ाव मुझे दिखता है पंद्रह सौ नब्बे और सोलह सौ रुपये। अगर ये सोलह सौ क्रॉस कर जाता है तो काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी बन सकती है इस पर्टिकुलर स्टॉक में भी। और मेरे ख्याल से ये नेक्स्ट पड़ाव जो आ सकता है इसका सत्रह सौ, सत्रह सौ पचास रुपये भी आपको आने वाले कुछ दिनों में मिल सकता है। एक और अच्छी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि नैस्डैक आज बहुत ही अच्छे से ज़बरदस्त तरीके से उछाल दिखा रहा है और हो सकता है कल जो है पूरा आईटी इंडेक्स ज़बरदस्त उछाल दिखाए। हालांकि आज भी इसने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन दिखाया है, एक डेढ़ परसेंट उछाल के साथ ही इसने अपना क्लोज दिया है। तो बहुत ही बढ़िया स्टॉक है, फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग है। आरएसआई की वैल्यू बासठ के आसपास है, पॉजिटिव डाइवर्जेंसेस आपको क्लियरली विजिबल होंगे एमएसीडी पर। हर तरह से ये बहुत ही अच्छा पॉइज्ड है और आपको इसको अपने पोर्टफोलियो में रखना चाहिए, क्योंकि आपको जैसे पता है ऑटो इंडेक्स, बैंकिंग इंडेक्स, सारे इंडेक्स बड़े ज़बरदस्त तेज़ी से भागे हैं। सिर्फ और सिर्फ आईटी इंडेक्स और आईटी कंपनीज़ में काफ़ी ज़बरदस्त मार पड़ी है बिकॉज द मार्जिन प्रेशर. और वो I am sure कि अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो वो आपको इतना ज़्यादा सोचना नहीं चाहिए और अच्छे स्टॉक्स को एक्यूमुलेट करना चाहिए। तो ये जो स्टॉक है ये एक ट्रेडिंग स्टॉक नहीं होके ये एक ज़बरदस्त एक बेट है जहाँ पर आपके पोर्टफोलियो में ज़रूर होना चाहिए ये पर्टिकुलर स्टॉक। तो ये हमारा आज का सेकेंड स्टॉक हो जाता है। Now let's talk about the third stock of the day, जो कि एक हाई CVICTION ट्रेड है और बहुत ही ज़बरदस्त एक स्टॉक है। ये जो स्टॉक है ये है IDBI bank. IDBI bank चुनने के पीछे मेरा मकसद क्या है और एक disclaimer, we get into the final details in IDBI bank. एक डिस्क्लेमर ये है कि ये मेरे पोर्टफोलियो में रखा है पैंतीस रुपये के भाव से, आज इकतालीस रुपये पर बंद हुआ है। तो बहुत ही बढ़िया इसने अप मूव दिखाया है। इसमें दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है। पहली ये कि एक न्यूज़ ड्रिवन थोड़ा सा स्टॉक है बिकॉज इसका प्राइवेटाइजेशन की बातें चल रही है। दूसरा क्या कारण है, दूसरा इसका अगर तीन कारण है। दूसरा कारण क्या है, दूसरा कारण ये है कि इसमें आज वॉल्यूम एक्टिविटी ज़बरदस्त बनी है। आप देखेंगे कभी भी इतनी बड़ी बार नहीं बनी, ये लास्ट जो बार बनी थी अप्रैल में बनी थी, बट उससे भी काफ़ी ज़बरदस्त एक बार बनी है जो कि बहुत ही अच्छा मुझे दिखता है। तीसरा कारण क्या है, तीसरा कारण ये है कि इसने बहुत ही अच्छे से अपने 200 डेमा को क्रॉस करके क्लोजिंग दी है। 200 डेमा कितना था इसका, 40 रुपीज़ का इसका 200 डेमा था और उसके ऊपर इसने क्लोजिंग दी है, जो कि बहुत ही अच्छा संकेत है। अब ये कहाँ से कहाँ तक जा सकता है, अब ये जो टारगेट है इसका नेक्स्ट टारगेट है 20% ऊपर, जो कि आता है 48 रुपीज़ का। 48 रुपीज़ के आसपास का टारगेट रख सकते हैं। स्टॉप लॉस कहाँ रखना है, अब स्टॉप लॉस को चालीस रुपये पर बना के रखिएगा। अगर ये चालीस के नीचे चला जाता है तो बिल्कुल एग्जिट हो जाएगा, बिकॉज देन इसमें फिर आप पैंतीस, छत्तीस, चालीस के बीच में ही ये घूमता रहता है। थोड़ा सा स्लगिश स्टॉक है, बट आज जिस तरह का वॉल्यूम प्राइस एक्शन आया है वो मुझे लगता है अड़तालीस रुपये तक आपको बिल्कुल रिवॉर्ड दे सकता है। तो इसमें भी ये मेरा हाई CVICTION ट्रेड है। डिस्क्लेमर सिर्फ एक ही है जो मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि ये मेरे पोर्टफोलियो में शुमार है पैंतीस रुपये से। तो ये आज के तीन स्टॉक्स हो जाते हैं। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो do like, subscribe and share this video with your friends and family. अगर आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करते हैं तो बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर आपके पास अभी तक Demat Account ही नहीं है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दे दे रहा हूँ एंजल वन के थ्रू में आप अपना Demat Account खुलवा सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, घर बैठे ही। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। Will see you in the next video. Thank you so much for watching this video.